बदलना कौन चाहता है? मजबूर कर देते हैं लोग।
हेलो ब्यूटीफुल पीपल, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? Tarot lovers 111 पे आप सबका बहुत बहुत स्वागत है गाइस। तो गाइस आज करते हैं कलेक्टिव रीडिंग, और आज कलेक्टिव रीडिंग में ईश्वर का संदेश, SAIBABA का मैसेज, एंजल का गाइडेंस, ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं, इसी पर कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है। जी हाँ, हर रीडिंग के साथ साथ ईश्वर का गाइडेंस भी हमें समझना है, क्योंकि ईश्वर ही वो एक शक्ति होती है, ईश्वर ही वो एक जरिया होता है जो हमारे मुश्किलों से हमें निकालते हैं, है ना, जो हमें समझते हैं, जो हमारे दुखों के साथ जुड़ते हैं। इंसानों के वश की बात नहीं होती कि वो, क्योंकि इंसान स्वार्थी होता है, इंसान सिर्फ अपने मतलब से मतलब रखता है, अपने काम से काम रखता है, दूसरों की चिंता, दूसरों की परेशानियों से इंसान को कुछ लेना देना नहीं होता। लेकिन ईश्वर की नज़रों में हर इंसान एक ही होता है। तो ईश्वर का गाइडेंस आज आपके लिए क्या है, आपकी ज़िंदगी का दुख दर्द क्या है, उस दुख दर्द से आपको ईश्वर कैसे निकालेंगे, आपके लिए ईश्वर ने क्या प्लानिंग किया है, आपको क्या करना चाहिए, किस रास्ते पर चलना चाहिए, ये सारी तमाम बातें, यानी कि आपकी ज़िंदगी से जुड़ी हुई दुख और तकलीफ़ों को लेकर और भविष्य को लेकर ईश्वर ने क्या सोचा है, इसी पर आज की हमारी कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है। तो क्या आप इस रीडिंग के लिए तैयार हो? तैयार होना है तो पहले आपको पॉजिटिव रहना है, आपको अपने मन से, अपने दिमाग से हर चिंताओं को निकालना है। दुआएं कर लीजिए, मैनिफेस्टेशन कर लीजिए, प्रेयर्स कर लीजिए, और चलिए स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग और बताते हैं कि ईश्वर आपको क्या संदेश देना चाहते हैं और आपकी ज़िंदगी की तकलीफें आखिर क्या है। सबसे पहले आपकी एनर्जी देखेंगे। ओ माय गॉड, नंबर टेन की एनर्जी आई है, storm warning, the temple path. Number twelve की एनर्जी आई है। नंबर टेन और ट्वेल्व आपके लिए जो है खास नंबर हो सकता है। गाइस देखिए, ये जो एक कार्ड आया है नंबर टेन वाला, स्टॉर्म वार्निंग का जो कार्ड आया है, ऐसा लग रहा है ना कि आपकी ज़िंदगी में ये जो तूफान जो आने का संकेत यहाँ पर दिखाया, दिखाया गया है, इससे बचने का उपाय भी आपको यहाँ पर दिया गया है। दोनों ही चीज़ें हैं। ऐसा लग रहा है कि ज़िंदगी आपकी जो है तूफानों से घिरी हुई है, तूफान आते रहते हैं, आप उसका सामना करते हो। कुछ भी चीज़ें आपने बनाई हैं, कुछ भी चीज़ें आप सोचते हो, वो शायद कभी भी जो है टिकता नहीं है। आपकी ज़िंदगी में कुछ भी चीज़ें डट कर खड़ी नहीं रहती, वो या तो समय से पहले ही ख़त्म हो जाती है, टूट जाती है, जिसमें आपके सपने हो सकते हैं, आपकी ख्वाहिशें हो सकती है, आपके रिश्ते हो सकते हैं, चाहे वो पैसा हो, आपकी ज़िंदगी में मैं देख रही हूँ कि कोई भी चीज़ आप हासिल नहीं कर पा रहे हो। ऐसा भी लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों ने कुछ ऐसा खोया है जो बर्दाश्त के काबिल नहीं है, मतलब आप बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो। तूफान के झटकों ने आपको कहीं ना कहीं तोड़ दिया है और ऐसा लग रहा है कि शायद आने वाले दिनों में कुछ ऐसा होने वाला है जो जो शायद आपको थोड़ा और हिला कर रख दे या जो आपकी ज़िंदगी में थोड़ी मुसीबतों को जो है क्रिएट करे या मुसीबतें खड़ा खड़ी करने के चांसेस यहाँ पर नज़र आते हैं। तो इसीलिए ईश्वर आपको पहले ही जो है अवेयर कर रहे हैं, ईश्वर आपको पहले ही सचेत कर रहे हैं कि ज़िंदगी में जो हो चुका है वो तो ठीक है, पर आने वाले जो आने वाला जो समय है उसमें जो है आपको थोड़ा मजबूत बनकर रहना है, इस तूफान का सामना करने के लिए आपको तैयार रहना है। इसका रास्ता भी आपको दिखाया गया है कि आपको क्या करना है। द टेम्पल पाथ, यानी कि आपको इन मुसीबतों से, आपको इन दुखों से जो आने वाली है या हो चुकी है उससे निकालने का जो रास्ता है वो सिर्फ और सिर्फ ईश्वर के पास है। आपको ईश्वर के पास जाना है, आपको ईश्वर के नज़दीक होना है, आपको ईश्वर से दुआएं करनी है, आपको ईश्वर से मैनिफेस्ट करना है कि मेरे ज़िंदगी में जो ये तूफान आने वाला है या जो तूफान चल रहा है उससे जो है मुझे आप बचाओ या उससे आप मुझे निकालो। यानी कि ईश्वर कह रहे हैं कि तुम्हें और कोई जो है तुम्हें और कोई सहारा नहीं दे सकता। अगर तुम्हें इन तकलीफ़ों से, इन परेशानियों से अगर तुम्हें निकलना है तो तुम्हें मेरे दरवाजे पर ही आना होगा। तो आप किसी भी धर्म से बिलोंग करते हो, आप किसी भी ईश्वर को मानते हो, आप किसी भी धर्म गुरु को क्यों नहीं मानते हो, आपको जो है उनकी शरणों में जाना है, आपको ईश्वर को पुकारना है कि मेरी ज़िंदगी परेशानियों से घिरी हुई है और मैं नहीं चाहती कि मेरी ज़िंदगी में इससे और ज़्यादा परेशानी आए, आप मेरी मदद करो। तो ईश्वर आपको पुकार रहे हैं गाइज। क्या आपकी कोई मन्नत अधूरी रह गई है? क्या आप आपने कभी किसी मंदिर में जाकर या कहीं पर जाकर आपने क्या ये ईश्वर से वादा किया था कि मेरा ये काम सफल होगा तो मैं आपके पास आऊँगी, दर्शन के लिए आऊँगी, या कोई भी आपने वादा किया था, अगर वो वादा पूरा नहीं हो पाया है, अगर आप नहीं कर पाए हो, तब भी जो है कभी-कभी जो है ऐसे स्टॉर्म वार्निंग आते हैं। तो अगर आप के करीब, आपके नज़दीक, आपके घर के अंदर कहीं पर भी अगर आप को लगता है कि आप ईश्वर के साथ कनेक्ट हो सकते हो तो आपको वहाँ जाना चाहिए, क्योंकि ईश्वर मुझे लग रहा है कि आपको पुकार रहे हैं। ईश्वर चाह रहे हैं कि आपकी ज़िंदगी में कोई भी तकलीफ ना आए, आपको इस तूफान से ईश्वर बचाना चाह रहे हैं और आपको वो रास्ता दिखा रहे हैं कि तुम मेरे शरणों में आओ, क्योंकि मैं ही जो है तुम्हें प्रोटेक्शन दूंगा, मैं ही तुम्हारा जो है साथ दूंगा, मैं ही तुम्हें संभालूंगा, मैं तुम्हें इस तूफान से बचा लूंगा। तो please go and visit the nearest temple, आपके घर के आसपास या कहीं पर भी, मतलब दूर जाने के लिए मैं कभी आपको सजेस्ट नहीं करती। भगवान ऐसा नहीं है कि बस दूर रहते हैं, है ना। कहीं पर भी आप भक्ति के साथ, मन के साथ अगर आप दर्शन कर लो, अगर आप चले जाओ या मन से ही आप पुकार लो तो भी बहुत बड़ी बात है, पर ईश्वर के करीब आपको होना है इस इस मुसीबत वाले समय में, ठीक है। तो स्टॉर्म वार्निंग की एक चेतावनी आई है और उसका रास्ता भी आपको दिखाया जा चुका है कि आपको क्या करना है। बस आपको ईश्वर को याद करना है और कुछ करने की आपको ज़रूरत नहीं है। ईश्वर आपको सकुशल भली भांति निकाल लेंगे इस स्टॉर्म से, ठीक है। बस आपको थोड़ा सा जो है अपने आप को पॉजिटिव बनाए रखना है, ठीक है, समझ गए। तो ये आपकी एनर्जी से जो है निकल कर आई है। चलिए यूनिवर्स की तरफ से क्या है देखते हैं। क्या आपके घर में या आपके अपनों में या अपने परिवार में या आपकी खुद की सेहत में जो है कैसा चल रहा है गाइस? क्या कोई बीमार है या कोई हॉस्पिटलाइज्ड है, किसी की ट्रीटमेंट चल रही है या आपके अंदर खुद जो है कुछ तकलीफ़ें हैं? ये भी अगर है तो इसका जल्दी से जल्दी आपको जो है उपचार करना है, डॉक्टर के पास जाना है, मेडिकेशंस आपको लेने हैं, क्योंकि ईश्वर जो है आपको सकुशल कर देंगे, आपको ठीक कर देंगे। अगर आप बीमार भी हो या अगर आपकी फैमिली में कोई बीमार भी है या कोई बहुत बड़ा लॉस हुआ है, पैसों का लॉस हुआ है, धन संपत्ति का लॉस हुआ है, कुछ भी जो लॉस हुआ है उसका रिकवरी जो है वो ईश्वर करेंगे डेफिनेटली आपकी लाइफ में। तो ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है कि स्टॉर्म वार्निंग आ गया। स्टॉर्म वार्निंग के साथ साथ ईश्वर का आशीर्वाद भी तो आया है, है ना, कि तुम बस मुझ पर यकीन करो। अगर तुम मुझ पर यकीन करते हो तो हम तुम्हें उन सारे तूफानों से भी निकालेंगे और वो तूफान जो आपकी लाइफ में अभी आने के लिए दिख रहा था उससे भी जो है आपको बचाएंगे। We are the world, wow, number ten की energy we are the world का कार्ड आया है। यहाँ पर आपकी रीडिंग में वी शब्द का इस्तेमाल हुआ है, नंबर आठ भी आ गया है। And we have number seven patient. तो सेवन, एट एंड नंबर टेन आपके लिए खास कार्ड निकल कर आए हैं। तो इनका अर्थ आपको मैं समझा दूं, जैसा कि मैं देख रही हूँ कि जो इंसान आ, सीधा साधा होता है, जो इंसान अपने आप को बहुत मामूली सा मानता है, जिस इंसान को दूसरों से ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं होता, जो अपने पास जितना है उसी से खुश होने की कोशिश करता है, यानी कि ऑर्डिनरीनेस, आपके अंदर बहुत सादगी है, सिंप्लिसिटी है, ज़्यादा ताम झाम करना, ज़्यादा दिखावा करना आपको पसंद नहीं है। आप बस उतने में ही खुश होते हो जितना आपको दिया गया है, है ना। पर यहाँ पर देखो आपकी आपकी जो पेशेंस है ना, आपकी जो प्रतीक्षा है, उसका इंतज़ार यहाँ पर बहुत लंबा दिखता है, है ना। यहाँ पर पेशेंस का कार्ड आया है जो ये बताता है कि या तो आप बहुत संयम से या बहुत भरोसे के साथ आप जो है इंतज़ार कर रहे हो, सब्र कर रहे हो किसी चीज़, क्योंकि यहाँ पर एक आपको गर्भवती महिला दिखेगी, एक प्रेग्नेंट वुमेन दिखेगी, क्योंकि ये भी जो है इंतज़ार कर रही है कि कब इसका शिशु, कब इसका बच्चा इस दुनिया में आए, है ना। तो उसी तरीके से मुझे लग रहा है कि आप भी जो है किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो, समय देख रहे हो, टाइम गिन रहे हो, वेट कर रहे हो, और आप में जो है बहुत ज़्यादा जो है इंतज़ार और होप है, दो उम्मीदें भी आपके अंदर नज़र आती है। तो एक सिंपल सा इंसान जिसकी ज़्यादा चाहते नहीं है, ज़्यादा ख्वाहिशें नहीं है, पर कुछ हसरतें हैं जो यहाँ पर वो पूरा करना चाह रहा है और पूरे होने का इंतज़ार भी कर रहा है। अब यहाँ पर तो एक महिला है जो अपने बच्चे का इंतज़ार कर रही है, पर आप किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो? तो आपका इंतज़ार मुझे यहाँ पर ये दिखा है। वी आर द वर्ल्ड का जो कार्ड आया है, मुझे लग रहा है कि आप किसी के साथ जो है एक होने का इंतज़ार कर रहे हो, आप किसी के, किसी को अपना दुनिया बनाने का इंतज़ार कर रहे हो, आप किसी को जो है किसी के साथ अपने जीवन को जीने का इंतज़ार कर रहे हो, आगे बढ़ने का इंतज़ार कर रहे हो, क्योंकि आपकी एनर्जी में जो है हम वाला शब्द इस्तेमाल हुआ है, यानी कि आप जिस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हो वो, वो आपको, वो जब आपके पास आएगा तो आप पूरे हो जाओगे, आप कंप्लीट हो जाओगे, है ना। आप अपने लिए कुछ नहीं मांग रहे, मुझे तो लग रहा है कि आप किसी और को अपने जीवन में जो है मांगते हुए नजर आए हो, ताकि आप जो है सिंगल से जो है आप डबल हो जाओ, वी बन जाओ। आई से वी का जो सफर है यहाँ पर, उसका ही इंतजार मुझे यहाँ पर लग रहा है। जैसे कि एक माँ नौ महीने तक एक शिशु का इंतजार करती है कि नौ महीना कंप्लीट होगा फिर मेरा बच्चा इस धरती पर आएगा। तो हो सकता है कि आप में से कुछ लोगों का भी ये इंतज़ार नौ महीने से भी ज़्यादा हुआ है, या नौ महीने हो चुके हैं, नौ हफ्ते हो चुके हैं कि आप जो है इस इंसान के साथ हम बनने का जो एक सफ़र है उसका आप इंतज़ार कर रहे हो। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि सेपरेशन यहाँ पर किसी चीज़ के साथ या किसी इंसान के साथ आपका हुआ है, और आप जो है बहुत तसल्ली के साथ, मतलब आपके चेहरे पर ना वो गम या वो मायूसी नहीं है, बस यहाँ पर एक उम्मीद नज़र आती है कि मेरा इंतज़ार डेफिनेटली पूरा होगा, मेरा सपना डेफिनेटली पूरा होगा, और जिस बच्चे का मैं इंतज़ार कर रही हूँ वो बच्चा सकुशल मेरी ज़िंदगी में आएगा और हम बन जाएंगे, है ना। मैं से हम जो है बनने का ये एक साइकिल यहाँ पर चलता हुआ नज़र आया है। तो आपकी दुनिया में कोई और नज़र आया है। हालांकि मैंने एक बच्चे का उदाहरण आपको यहाँ पर इसलिए दिया ताकि आपको समझ में आए कि जैसे कि माँ को कभी भी ना वो जल्दबाजी नहीं होती, वो इंतज़ार करती है, वो तकलीफ़ में होती है, उसको बहुत ज़्यादा पेन होता है जब तक ये बच्चा उसके उसके अंदर होता है, है ना। फिर भी वो जो है आह तक नहीं भरती, वो चू तक नहीं करती, क्योंकि उसे पता है कि आज जो मेरी तकलीफ़ है वो उसका फल मुझे बहुत अच्छा मिलेगा नौ महीने के बाद। तो आपके अंदर भी शायद बेचैनी हो सकती है, दर्द हो सकता है, तकलीफ़ हो सकती है, पर संयम आपके अंदर इतना है क्योंकि आपका भरोसा बहुत ज़्यादा अटूट है, यहाँ पर ऐसा दिख चुका है। तो चलिए, ये तो रही आपके बारे में कुछ बातें।
जो आपका इंतज़ार है वो ईश्वर ख़त्म भी करेंगे। और डेफिनेटली एक आप एक बहुत आपकी ज़िंदगी का जो जर्नी रहा है वो बहुत चमत्कारिक रहा है, बहुत अद्भुत रहा है। क्योंकि मैं देख रही हूँ कि तूफ़ान आते हैं, आप झेलते हो, आप इंतज़ार करते हो, पर कभी भी अपनी सादगी या फिर अपने आप को आपने बदलने की कोशिश नहीं की। आप जैसे हो आप वैसे ही रह रहे हो, पर आपका ईश्वर पर भरोसा बहुत ज़्यादा है। तो ईश्वर आपको कभी भी जो है ना बर्बाद होने नहीं देंगे। बर्बाद हुए भी हो तो वो आपके लिए कुछ अच्छा प्रिपेयर कर रहे हैं, कुछ अच्छाई के लिए, कुछ अच्छे के लिए ही जो है आपको तैयार किया जा रहा है, आपके लिए रास्ते तैयार किए जा रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, चाहे स्टॉर्म वार्निंग का कार्ड आ जाए, चाहे कुछ भी आ जाए, आपको बस ईश्वर पर और खुद पर भरोसा रखना है। चलिए देखते हैं tarot से क्या है। Ten of Wands, Six of Pentacles, Star. मुझे लग रहा है आपने कुछ तो मांगा हुआ है, या मुझे लग रहा है कि आप में से कुछ लोगों की ना विशेष मन्नत जिसे हम कहते हैं ना गाइस, मन्नत को लेकर कुछ ऐसा लग रहा है कि आपने कुछ मांगा है, या फिर फूल का कार्ड आया है। Six of swords, number six आज आपके लिए खास है। देखो बॉटम में क्या है guys, bottom of the deck में व्हील ऑफ फॉर्चून आया है। Wow, page of water, moon, star, moon, wheel of fortune, आज के बड़े कार्ड्स है ये। सिक्स ऑफ अर्थ आज जो है सेम एनर्जी आई है, सिक्स ऑफ पेंटिकल्स और six of earth.
टेन ऑफ फायर, एक तरफ हैंगमैन है यानी कि कुछ है जो रुक गया है, और दूसरी तरफ व्हील ऑफ फॉर्चून है जो कुछ है जो अब चलने को है। रफ्तार यहाँ पर दिख रही है, जो थमा हुआ है वो अब जो है एक्शन में दिख रहा है, जिसका ताल्लुक आपके भाग्य से है। तो चलिए <clears throat> साइन और एलिमेंट की तरफ बढ़ते हैं। आज मेजर अरकाना से जो है पाइसेस की एनर्जी आई है, इसके अलावा एक्वेरियस की एनर्जी आई है, ठीक है। पाइसेस और एक्वेरियस मेजर अरकाना से आए हैं। साथ ही साथ एयर साइन है जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन, तुला, कुंभ राशि, अर्थ साइन टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉर्न, वृषभ, कन्या, मकर राशि, फायर साइन लियो, सेजिटेरियस, एरिस, सिंह, धनु, मेष राशि और वाटर साइन भी है कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस, कर्क, वृश्चिक और मीन राशि। तो देखो, जैसा कि आपके एनर्जी में मैंने पहले ही देख लिया था कि आपकी ज़िंदगी में तूफान आ भी रहे हैं और तूफान आकर गुजर भी चुके हैं, है ना। पर उस तूफान से ईश्वर आपसे कह रहे हैं कि बस तुमको मजबूती से मुझ पर भरोसा करके रखना है, क्योंकि टेम्पल पाथ का जो कार्ड आया था वो यही बता रहा है कि अगर तुम मुझ पर भरोसा करते हो तो कोई बड़ी से बड़ी मुसीबत क्यों ना आ जाए, हम तुम्हें उससे जो है पार लगा देंगे, हम तुम्हारे ऊपर आँच तक नहीं आने देंगे, पर तुम्हारा भरोसा हम पर यानी कि ईश्वर पर होना चाहिए। अगर तुम्हारा भरोसा टूट गया तो क्या पता वो जो स्टॉर्म आपकी ज़िंदगी में आ रहा है वो आपको जो है तितर बितर कर दे, आपकी ज़िंदगी को नुकसान पहुंचा दे। इसीलिए आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ईश्वर पर प्लीज़ आप भरोसा कीजिए, ठीक है। आपको उनकी ताकत पर भरोसा होना चाहिए। तो अभी आपके बारे में कुछ बताते हैं, जैसे कि मून आया है और मून तो परेशानियों वाला ही कार्ड होता है। आप जानते ही हो कि मून आ गया तो आपकी ज़िंदगी की आ, मतलब एक खुली किताब जैसा होता है मून का कार्ड ना, जहाँ पर मैं बिल्कुल आपको ये कह सकती हूँ कि ज़िंदगी में कभी कुछ अच्छा हुआ है क्या आपके साथ? क्या ज़िंदगी में कभी आपने मुस्कुराना, हंसना, खिलखिलाना, ज़िंदगी को भरपूर तरीके से जीना, अपने लिए फैसला लेना, है ना, अपने लिए कुछ अच्छा करना, क्या कभी आपसे हो पाया है? क्योंकि ये नहीं हो पाता है। जब भी मून का असर होता है, जब भी इस ग्रहण का असर किसी इंसान के ऊपर पड़ जाए, उसकी परछाई अगर पड़ जाए, तो वो इंसान चाहे जितना लाख कोशिश कर ले, अच्छा बनकर दिखाने की कोशिश कर ले, अच्छा बोलकर दिखाने की कोशिश कर ले, आप गलत ही हो जाओगे। आप किसी को अच्छा बोलोगे भी ना तो आपके अंदर लोगों को जो है गलती नजर आएगी, आपके अंदर लोगों को कड़वाहट नजर आएगी, आपका किया हुआ कुछ भी लोगों को पसंद नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि आपके ऊपर जो है उसी ग्रहण की परछाई होती है जो आपको जो है आपकी अच्छाई को नहीं दिखाती, आपके अंदर की बुराई को ही सिर्फ जो है लोगों की तरफ दिखाती है। आपने कई बार मन में ये सवाल भी किया होगा कि इतना करने के बाद भी मैं हमेशा लोगों के लिए बुरा क्यों बन जाती हूँ, क्या मेरे अंदर कुछ प्रॉब्लम है?
क्या मेरे एटीट्यूड में कुछ प्रॉब्लम है, क्या मेरे शकल शक्ल सूरत में कुछ प्रॉब्लम है कि लोगों को दिक्कत हो जाती है, क्योंकि मैंने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा पर लोग जो है मुझे हमेशा बुरा ही सोचते हैं। तो ये मत सोचना कि गलती आपके अंदर है, प्रॉब्लम आपके अंदर है, प्रॉब्लम आपके जो है इस ग्रह में जो है छिपा हुआ है, जो अभी चल रहा है, ठीक है। तो मून का असर है जो बहुत सारी आपके नेगेटिविटी को ही दिखाएगा, आपके पॉजिटिव साइड्स को, आपके अच्छे चरित्र को, आपके अच्छे गुणों को ढक जाता है और बुराई ही जो है लोगों के सामने आती है, जिसकी वजह से आप खुद पर डाउट करने लगते हो, आपको खुद पर शंका होने लगती है कि क्या प्रॉब्लम मेरे अंदर ही है। तो इस मून के कार्ड से ये भी पता चला है कि बहुत सारे अवसर आपने गंवाए हैं, बहुत सारी चीज़ों को पाते पाते रह गए हो और कभी भी जो है आ, बिल्कुल खुले मन से जो है किसी चीज़ को आप एक्सेप्ट नहीं कर पाए हो, डर की भावना आपके अंदर बहुत ज़्यादा नजर आती है। तो चलिए, ईश्वर का संदेश आपके लिए यही है कि आपने जितना सहा है, क्योंकि टेन ऑफ वैंड्स यहाँ पर आया है, टेन ऑफ फायर यहाँ पर आया है, दोनों ही बिल्कुल ऑपोजिट कार्ड है। यहाँ पर देखो, अगर आप देखोगे तो आपके बलिदान, आपके त्याग, है ना, आपका दूसरों के बारे में करना, आपके आपका दूसरों के बारे में सोचना, जितना भी आपने किया है उसका फल आपको मिला है हमेशा धोखे में। देखो, एक इंसान है जो अपने जिम्मेवारी को उठा रहा है, है ना, दूसरों के बारे में सोच रहा है, दूसरों के लिए काम कर रहा है, मेहनत कर रहा है, दूसरों के लिए अपने शरीर को थका रहा है, अपने अपने जीवन को त्याग रहा है, बलिदान दे रहा है। तो वहीं पर इसी इंसान को देखो जो जो पीठ करके चल रहा है, उसे नहीं पता पीछे क्या है, वो बस आगे की तरफ अपनी जिम्मेवारियों की तरफ बढ़ रहा है और पीछे से आकर कोई जो है यहाँ पर उसके पीठ पर तलवार डाल जाता है, यानी कि ये है ten of air, ten of fire, है ना। और टेन ऑफ फायर का मतलब क्या होता है, सेम यही एनर्जी होती है कि आपका जो ये त्याग बलिदान जो आपने किया है, बोझ जो आपने उठाया है, वो टेन ऑफ जो है एयर में बदल गया है, टेन ऑफ सोर्ड्स में बदला है आपका ये बलिदान और त्याग। समझ रहे हो, आपने कभी अपने जिम्मेवारियों से मुंह नहीं फेरा है, आप तो बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड हो, आप दूसरों के बारे में बहुत सोचने वाले इंसान हो, कर्तव्य पूरा करने वाले इंसान हो, पर आपका जो ये दस दस का जो दो कार्ड आया है, जो सेम एनर्जी है, है ना, इसके इसके बदले में आपको हमेशा तलवार ही मिला है, आपको हमेशा धोखा ही मिला है। हालांकि टेन ऑफ एयर का कार्ड यहाँ पर नहीं आया है, पर मैं इतना कह सकती हूँ कि आपके साथ हुआ यही होगा, क्योंकि आपने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा कि आपके आपके साथ कौन खड़ा है, आपके आपका दुश्मन कौन है, आपका दोस्त कौन है। आप हमेशा अपने रास्ते पर चले हो, है ना। पर यही जो पीठ आपने दूसरों को दिखाई है अपने कर्तव्य को करने के लिए, उसी पीठ पर जो है इतने छुरे डाले गए हैं कि आप जो है बर्दाश्त से बाहर आपका जो है दर्द हो चुका है। क्योंकि यहाँ पर जो मून आया है ना, ये मून बताता है कि कितना कर लो, कितना मर लो, जो भी कर लो, किसी को दिखेगा नहीं आपका त्याग, किसी को दिखेगा नहीं आपका सेक्रीफाइस। सभी लोग आकर आपको ताने ही मारेंगे, सभी लोग आकर आपके आपको जो है नाकामयाब इंसान होने का जो है आपको जो है आ, आपको सुना देंगे, आपको आपको दर्द दे देंगे, आपको हर्ट कर जाएंगे। तो यही फल आपको हमेशा मिला है क्योंकि आपका जो है ग्रह ही जो है अभी आपके खिलाफ नजर आया है गाइस, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि कमिटमेंट जो एक वर्ड होता है ना कि आप तो हमेशा सबके लिए कमिटेड हो गए, आपने जो बोला, आपने जो वचन दिया वो आपने हमेशा पूरा किया है, है ना। आपके लिए तो आपका जो शब्द होता है वो पत्थर की लकीर होती है कि मुझे करना है तो मुझे करना है, पर आपको आपके लिए कभी किसी ने कुछ किया नहीं है, क्योंकि यहाँ पर कमिटमेंट ना मिलने का भी कुछ असर जो है आपके एनर्जीज में दिखा है कि आपको कभी किसी का वादा जो है पूरा नहीं मिल पाया है, किसी ने आपके साथ वादा किया है तो वो कभी पूरा हो नहीं पाया है। वहीं पर देखो दूसरा एक कार्ड आया है कि फूल का कार्ड, और फूल की एनर्जी का मतलब क्या होता है, एक इंसान जो बिल्कुल ना जैसे घोड़े की दोनों ही आंखों की तरफ पट्टियां लगा दो ना तो वो बस एक ही रास्ते पर दौड़ेगा, है ना, उसे ना कहीं देखना है ना किसी के बारे में सोचना है। इस तरीके का नेचर है आपका, इस तरीके का हैबिट है आपका कि जब तक आप किसी कर्तव्य को या काम को पूरा नहीं कर लेते आपको फिर अपनी ज़िंदगी का भी जो है मतलब नहीं होता। ज़िंदगी कुछ भी हो जाए, सांसें चली जाए, जान निकल जाए, बस मुझे करना है तो करना है, ऐसा एटीट्यूड कैरी करते हो आप गाइज। तो वही फूल का कार्ड बता रहा है कि इसी एटीट्यूड के चक्कर में या इसी तरीके से दूसरों के बारे में ज़्यादा सोचने के चक्कर में आपने जो है कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी से ही बहुत ज़्यादा खिलवाड़ कर दिया है। बहुत सारे जो है ऐसे काम आपने किए हैं जिससे रिस्क आपका हुआ है, फ़ायदा किसी और का हुआ है, यानी कि आप हमेशा रिस्क जोन में ही मुझे दिखे हो, है ना, रिस्क में ही आप आपकी ज़िंदगी हमेशा कटी है और रिस्क लेने से आप कभी डरते भी नहीं हो, इस तरीके का आपका नेचर है। और वहीं पर जो है आप यही तो सोचते होगे ना कि मेरा कौन सा कर्तव्य बाकी रह गया, मेरी कौन सी जिम्मेवारी बाकी रह गई, मैंने क्या कुछ नहीं किया है दूसरों के लिए, है ना, पर मेरे लिए ही जो है हमेशा प्रॉब्लम स्टार्ट होती है, मेरी ज़िंदगी में ही जो है हमेशा दिक्कतें और ऐसी चीज़ें मुझे क्यों मिलती है। तो ये प्रश्न हमेशा शायद आपके मन में आता ही रहता होगा। अब यहाँ पर बात करते हैं हैंगमैन के इस कार्ड के बारे में, और हैंगमैन का ये कार्ड यही बता रहा है कि ना आपका समय चक्र घुमा है, ना आपका भाग्य घुमा है, ना आपके अंदर जो है एक्शन है, ना आपके अंदर कुछ करने की जो है इच्छाएं बची हुई है, आप स्थिर हो गए हो। जैसे कि बुत कहते हैं ना, पत्थर की मूर्त या बुत कहते हैं ना, जो जिसे एक जगह पर आप रख दो तो वो हिल नहीं सकती, वो कुछ कर नहीं सकती। आपकी ज़िंदगी कहीं ना कहीं उसी बुत की तरह बन गई है, उसी स्टैचू की तरह। स्टैचू कहना शायद आपके लिए सही होगा, स्टैचू की तरह बन गई है जो दूसरों के लिए तो हर नामुमकिन से नामुमकिन काम भी कर जाता है, पर खुद के लिए जो है करने का जब वक्त आता है तो वो एक पत्थर की मूर्त या बुत जैसा बन जाता है जो खुद के लिए कुछ नहीं कर सकता, एक इंच भी जो है अपने लिए हिल नहीं सकता, अपने लिए कर नहीं सकता। इस तरीके की जो है आज आपकी स्थिति ईश्वर को नजर आ रही है। तो गाइज जो आज आपकी जो मेन एनर्जी आई है ना वो है ये टेन ऑफ वैंड्स का दो कार्ड, क्योंकि सेम डेक से निकल कर आया है, दूसरे डेक से भी वही निकल कर आया है। दूसरा है सिक्स ऑफ अर्थ का कार्ड जो यहाँ भी है यहाँ भी है। अब देखो ये जो ये वो चीज़ें हैं जो बहुत खास है आपकी ज़िंदगी में, है ना। यहाँ पर मैंने आपसे क्या कहा था कि आपने कभी पीछे मुड़कर खुद के बारे में नहीं सोचा, है ना। अब यहाँ पर भी देखो वही हाल है, यहाँ पर भी आपका हाल बेहाल ही है। यहाँ पर भी आप देने से पहले नहीं सोच रहे, है ना, आप करने से पहले नहीं सोच रहे, आप अपना इन्वेस्टमेंट डुबो ही जा रहे हो, देते ही चले जा रहे हो, कभी ये नहीं सोच रहे कि इससे मुझे कितना प्रॉफिट होगा, मेरा फ़ायदा होगा या नहीं होगा, क्या मुझे इससे नुकसान तो नहीं हो जाएगा। यानी कि अपनी मर्जी वाली जो है आपके फैसले हमेशा हुए हैं, है ना। आपने कभी किसी से पूछकर कुछ नहीं किया, आपको जो ठीक लगता है आपने कर दिया, आपको देना ठीक लगता है आपने दे दिया, आप मांगोगे नहीं, रिटर्न में उसे आप मांगोगे नहीं, तो इसी अच्छाई का और इसी भलाई का जो है फ़ायदा बहुत ज़्यादा जो है आपसे लिया गया है। और मुझे लग रहा है कि ये फ़ायदा लेने वाले आपके बहुत करीबी हैं, आपके बहुत अपने ही हैं, जो आपके इस नेचर को जानते हैं, आपके सीधेपन को जानते हैं और उसी का जो है फ़ायदा ले लेते हैं। तो बैलेंस्ड आपके ज़िंदगी में नहीं हो पा रहा, आप कर्तव्य से जो है पीछा नहीं छुड़ा पा रहे, अपने बारे में आप नहीं सोच पा रहे हैं। और बस जो इंतज़ार मैंने तब आपसे कहा था ना कि शायद कुछ लोगों को तो नौ महीना अभी हो चुका है या नौ हफ्ते हो चुके हैं, है ना, कि किसी चीज़ का आप इंतज़ार कर रहे हो और वो इंतज़ार इसी इन्वेस्टमेंट के वापस आने का भी है, है ना। तो बच्चा, जैसा कि मैंने कहा था ना कि एक बच्चा नौ महीने तक पेट में होता है और नौ महीने माँ इंतज़ार करती है कि वो निकले, तो आप भी देखो यहाँ पर उसी इन्वेस्टमेंट का ही इंतज़ार कर रहे हो जो आपको मिल नहीं पा रहा, है ना। तो अब बताते हैं कि ईश्वर ने आपके लिए क्या सोचा है और ईश्वर आपके लिए क्या करना चाह रहे हैं। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि आप यहाँ पर जो स्टैचू बने हुए हो, पत्थर की मूर्त या जो है बुत बनकर जो आपकी ज़िंदगी चल रही है, ना आगे बढ़ना ना पीछे बढ़ना, ना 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 कुछ सोच पाना, ना कुछ कर पाना, ना कुछ दिखा पाना, है ना। बस एक बुत की तरह आप जो है जिसमें ना जान है ना प्राण है ना शक्ति है, जिसमें कुछ भी नहीं बचा। तो ऐसे इंसान को इस इस स्टैचू से या इस पत्थर की मूर्त से निकालने का काम जो है व्हील ऑफ फॉर्चून कर रहा है। दोनों ही डेक एक दूसरे को जो है चैलेंज करने वाले या टक्कर देने वाली एनर्जी आई है कि अब व्हील ऑफ फॉर्चून आपसे कह रहा है कि देखते हैं कि तुम अब कब तक ऐसे ही जो है खड़े रहते हो, देखते हैं कि अब तुम कब तक अपने बारे में नहीं सोचते, देखते हैं कि तुम तुम्हारी किस्मत अब कैसे नहीं बदलती। क्योंकि व्हील ऑफ फॉर्चून ने जो है ये तय कर लिया है कि अब आपकी ज़िंदगी में अच्छा अच्छी न्यूज़, आपकी ज़िंदगी में गुड लक, आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिविटी, आपकी ज़िंदगी में जितना भी नेगेटिव चल रहा है, समय चल रहा है, लोग चल रहे हैं, आपका सिचुएशन चल रहा है, आपका फेलियर का जो समय चल रहा है, आपके जो कर्तव्यों का सिर्फ समय चल रहा है, आपके रिस्क लेने का जो समय चल रहा है, वो सारा का सारा व्हील ऑफ फॉर्चून ने हटाने का यहाँ पर निर्णय कर लिया है, क्योंकि गुड लक, अच्छा समय आपका अब स्टार्ट हो चुका है। तो इस ग्रहण से भी मुक्ति व्हील ऑफ फॉर्चून करवाएगा, है ना। जब घूमेगा तो जो ये ग्रह है, जो ये चांद का जो ग्रहण है, वो भी जो है घूम जाएगा, आपकी ज़िंदगी से हट जाएगा। यानी कि तकलीफें और परेशानियों का जो समय है वो अब आपकी ज़िंदगी से हट रहा है, ताकि कुछ अच्छा, बहुत अच्छा पॉजिटिव आपकी ज़िंदगी में हो सके। तो क्या होगा व्हील ऑफ फॉर्चून क्या क्या करने वाला है? सबसे पहले तो स्टार का जो कार्ड आया है ये सबसे बड़ी भविष्यवाणी आपके लिए होगी, साबित होगी। सबसे पहले तो मैं आपसे यही कहूँगी कि आपने अगर कोई मन्नत अधूरी रख छोड़ी है, है ना, कि आप आपने किसी से, किसी ईश्वर से कहीं पर भी जाने का वादा किया है, तो प्लीज़ सबसे पहले आप उसे पूरा कर लीजिए। वो रुकावट हो सकती है कि आपके काम बन नहीं रहे हैं, ठीक है। तो इस मैनिफेस्टेशन का भी जो है समय आ चुका है कि आपने जो सोचा है या जो मांगा है ईश्वर से, कुछ अगर आपने मांगा है तो सबसे पहले आपके विशेष जो है ये व्हील ऑफ फॉर्चून पूरा कर रहा है। तकदीर का जो पहिया घुमा है वो सबसे पहले आपकी इच्छाओं को पूरी करेगा, ठीक है। इच्छाएं किस चीज़ को लेकर आपने की थी, वो जो इंतज़ार आपका था ना, वो इंतज़ार किस चीज़ को लेकर था, वो इंतज़ार की घड़ी आप ख़त्म होती हुई नजर आई है, क्योंकि मैनिफेस्टेशन यहाँ पर पूरा ईश्वर कर रहे हैं, आपका भाग्य कर रहा है, ठीक है। आपका भाग्य ही आपकी तरफ है। अब दूसरा यहाँ पर जो आया है वो है वही बराबरी वाला जो यूनिट मैंने आपसे कहा था कि एक तेरा एक मेरा, दो तेरा दो मेरा, है ना, तीन तेरा तीन मेरा, है ना। ये जो एक बराबरी का जो यूनिट होता है ना, वो कहीं ना कहीं असमान था, है ना। आपका हमेशा दो रहा है तो किसी का आधा रहा है या किसी का एक रहा है। आपने दस दिए हैं तो किसी ने एक भी नहीं दिया है, है ना। आपने पचास दिए हैं तो किसी ने तो ज़ीरो भी नहीं दिया होगा। इस तरीके का आपका ज़िंदगी का तालमेल ना कभी भी जो है सही नहीं रहा है। तो ज़िंदगी में जो भी आपका, जो भी आपका एक दो चार दस का जो भी आपका कैलकुलेशन था, जिस हिसाब से आपने दिया है, उसका जो है डबल फायदा अब यहाँ पर हो रहा है, क्योंकि बैलेंस एनर्जीज को ईश्वर बना रही है आपकी ज़िंदगी में। रिटर्न वो चीज़ें हो रही हैं जिस रिटर्न का जो है इंतज़ार आपने काफ़ी लंबे समय से कर लिया है, ठीक है। तो अब यहाँ पर बात करते हैं पेज ऑफ वाटर का कार्ड, और पेज ऑफ वाटर के एनर्जी से बताता है कि खुशखबरी जिसका ताल्लुक कहीं ना कहीं प्यार, मोहब्बत या फिर दोस्ती से है, ठीक है। ऐसा कोई न्यूज़, ऐसा कोई व्यक्ति भी आपके जीवन में आता हुआ नजर आया है जो बहुत छोटे तरीके से आएगा, जो बहुत मामूली बनकर आएगा, क्योंकि आप भी एक बहुत साधारण से इंसान हो। आपके यहाँ पर ऑर्डिनरीनेस का कार्ड आया था जो आपकी सादगी, सादगी पसंद नेचर को दिखाता है, डाउन टू अर्थ होने को दिखाता है, है ना। आपके अंदर जो है घमंड नाम की चीज़ नहीं है। तो इसी तरीके से कोई छोटा सा ऑफर या फिर एक सादगी पसंद इंसान ही जिसके अंदर जो है प्यार और मोहब्बत की भावना आपके लिए होगी, ऐसा कुछ ऑफर जो है आपकी ज़िंदगी में आ रहा है, जिसके आने का जरिया मुझे लग रहा है कि डेफिनेटली कॉल हो सकता है, मैसेज हो सकता है।
या फिर सोशल साइट्स का कोई दूसरा ज़रिया भी हो सकता है, या दोस्तों के ज़रिए से भी कोई ना कोई ऑफ़र यहाँ पर जिसका संबंध सिर्फ लव से है, प्यार से है, रिश्ते से है या फिर खुशियों से है, ठीक है, अपॉर्चुनिटीज़ से है, ऐसा कुछ ना कुछ खुशखबरी जो है आपको छोटे मायने में, बड़ा नहीं छोटे मायने में कहीं और से भी आता हुआ नजर आया। देखो ये खुशखबरी, ये जो मैनिफेस्टेशन है, विषय, ये, ये अलग पार्ट है। ये तो आपके ऊपर ईश्वर मेहरबान है क्योंकि ये आपके बहुत बड़े विश को पूरी कर रहा है ईश्वर। और ये दूसरा एक पार्ट है जहाँ पर छोटे मायने में कुछ इंसानों के जरिए कुछ यहाँ पर खुशखबरी आपको मिल रही है, ठीक है। तो सिक्स ऑफ सोर्ड्स फिर से आया है, देखो सिक्स सिक्स सिक्स, आज ट्रिपल सिक्स वाली रीडिंग यहाँ पर एंजल नंबर की निकल कर आई है। और सिक्स ऑफ सोर्ड्स यहाँ पर बता रहा है कि बहुत जल्दी जल्दी आप जो है इस हैंगमैन से निकल कर आप अपने जीवन में मूव हो रहे हो, आप अपने किस्मत में भी मूव हो रहे हो, कर्मा भी आपका मूव हो रहा है, आपकी डेस्टिनी मूव हो रही है, यानी कि मूवमेंट यहाँ पर बहुत ज़्यादा नज़र आया है। आप, मैं इतना भी आपको कह दूँ कि आप जो है अभी जहाँ पर रह रहे हो, हो सकता है कि आप वहाँ से निकल कर कहीं आप ट्रैवल करो, या फिर जो है आपका, आपका देश विदेश का भ्रमण का या फिर एडवेंचरस यहाँ पर कुछ जो है ट्रैवलिंग होती हुई नज़र आई है, काम के सिलसिले में, जॉब के सिलसिले में, प्रमोशन के सिलसिले में, इंक्रीमेंट के सिलसिले में भी मुझे लग रहा है कि आप जो है शिफ्ट हो रहे हो, क्योंकि आपका एनर्जी ही शिफ्टिंग वाला है। बहुत रह लिए, बहुत रुक गए, बहुत समय वेस्ट कर लिया आपने, पर अब जो है ईश्वर आपकी ज़िंदगी को शिफ्ट कर रहे हैं, ठीक है। अब्रोड तक का मैं जो है देखती हूँ, क्योंकि यहाँ पर समंदर है, नाव है, है ना, तो अब्रोड तक का जो है अगर आपका कुछ मैनिफेस्टेशन है, विश है, तो ये यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि पूरा हो रहा है और आप जो है निकल रहे हो अपनी सुनसान ज़िंदगी से, आप निकल कर जो है अपने लिए रास्ता बना रहे हो, क्योंकि यहाँ पर एक नाविक है और नाविक जो है अपने लिए खुद जो है समंदर में जो है नाव चला रहा है और रास्ते बना रहा है, क्योंकि उसे मंजिल तक पहुंचनी है। तो बहुत अच्छा शिफ्टिंग आपके लाइफ का हो रहा है। ये वो बदलाव है, ये वो चेंजेस है जो व्हील ऑफ फॉर्चून लेकर आ रहा है और ईश्वर ने आपके लिए अभी के लिए इतना ही तय किया हुआ है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आपके लिए और संदेश क्या है। लॉर्ड कृष्णा, कृष्ण भगवान की तरफ से मैसेज देखते हैं। आस्क फॉर, देखिए देखिए द टेम्पल पाथ का कार्ड जो आया था ना, और वहाँ पर साथ में तूफान का कार्ड भी आया था, तो मैं आश्वस्त हो गई थी। पहले स्टॉर्म वार्निंग को देखकर मेरे अंदर घबराहट हुई थी कि पता नहीं अब इनके जीवन में क्या होने वाला है, क्या समस्या आने वाली है। और तभी वहाँ पर टेम्पल पाथ आ गया, जिससे मुझे सुकून मिला कि नहीं, भगवान है, इन्हें बचा लेंगे, इन्हें कोई भी तकलीफ नहीं होने देंगे, है ना। तो वही चीज़ देखो यहाँ पर कहा गया है लॉर्ड कृष्णा के द्वारा कि ईश्वर की मदद और ईश्वर की कृपा के बारे में आप मांगो। ईश्वर से मदद मांगने के लिए आप जो है फिर से लॉर्ड कृष्णा ने वही कह दिया है, when in trouble ask for help. जब भी मुसीबत हो ईश्वर से जो है, मतलब किसी और के दरवाजे पर दस्तक नहीं देनी है, है ना। माता पिता, इधर उधर दोस्त, है ना, इनसे आपको मदद की उम्मीद नहीं रखनी है। बस मुसीबत जब भी आए, है ना, आपको जो है ईश्वर से मदद मांग लेनी है। The necessary help will come to you. देखिए जितनी भी मदद की ज़रूरत होगी, है ना, जिस चीज़ को लेकर आप मदद मांग रहे हो, जो आपकी ज़रूरत है उस हिसाब से आपको ईश्वर मदद भेज देंगे, ठीक है। तो किसी और के पास जाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो ईश्वर ने इतना बड़ा, देखो दो बार आ चुका है ये सेम कार्ड कि मुसीबत आने की आसार दिखे थे, है ना। और यहाँ पर ये भी कहा गया है कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, हम तुम्हें तुम्हारी मदद के लिए है, पर तुम्हें उससे पहले मांगना पड़ेगा, तुम्हें कहना पड़ेगा, मुझे पुकारना पड़ेगा कि मैं मुसीबत में हूँ, मुझे आपकी मदद की ज़रूरत है। और जितना हो सकता है ईश्वर आपके साथ खड़े होंगे, ईश्वर आपको जो है मदद भेज देंगे, ठीक है। तो वाह, बहुत अच्छा खूबसूरत एक आश्वासन ईश्वर की तरफ से आपको मिला है। डिटैच होने के लिए कहा गया है आपसे। डिटैचमेंट का मतलब हमेशा होता है कि हद से ज़्यादा, जैसा कि आपका नेचर रहा है, मैं देख रही हूँ ना यहाँ पर टेन ऑफ वैंड्स का दो कार्ड आया है, मतलब कर्तव्य के आगे कुछ दिखेगा नहीं, अपनों के लिए करते जाओगे तो आ, मतलब खाना पीना सोना सब कुछ भूल जाओगे। इस तरीके से संस्कार है आपके अंदर, कर्तव्य पूरा करना चाहते हो, जुड़े रहते हो हर शख्स के साथ, हर इंसान के साथ, है ना। आपको जो है अलग होना पसंद नहीं है और जुड़ते ऐसे हो कि उसके लिए फिर जो है जीना मरना भी भूल जाते हो, कुछ भी कर लेते हो, ज़िंदगी को ही जो है दाव पर लगाने से भी जो है आप पीछे नहीं हटते। तो ईश्वर को आपकी इस हैबिट से थोड़ी सी दिक्कत हो रही है। SAIBABA कह रहे हैं it's being over attach to your worldly roles, do not neglect your soul purpose. तो कहा है जितनी भी जिम्मेवारी आप अपनी दुनियादारी में लगा रहे हो ना, अपनों के लिए, है ना, अपने परिवार के लिए, जितना भी आप मर रहे हो, मिट रहे हो, कर रहे हो, है ना, उसमें से थोड़ा सा ध्यान अपने जो है कर्मा पर भी दे दिया करो। अपना जो सोल पर्पोज होता है, हमारा जो कर्तव्य होता है, जिसका जिसका जुड़ाव आध्यात्म से होता है या जिसका जुड़ाव ह्यूमैनिटी से होता है, है ना, उस पर भी थोड़ा ध्यान दो। कुछ परोपकार दूसरों के लिए भी कर लो, इंसानियत के भी लिए कर लो, कुछ भलाई दूसरों के लिए भी कर लो, कुछ जो है ईश्वर के साथ भी नाता बना लो, कुछ ईश्वर की भी जो है याद कर लो, ईश्वर को भी पुकार लो, है ना। तो अपनी जिम्मेवारियों के साथ साथ जो है दूसरों के बारे में सोचने के अलावा भी जो है अपने अंदर अंतरात्मा के बारे में भी आपको जो है कुछ सोचने की ज़रूरत है, है ना। किसी से ज़्यादा अपनी दुनियादारी, वर्ल्डली रोल्स का मतलब क्या होता है, दुनियादारी का हिस्सा ज़्यादा मत बनो कि मैं मेरे मैं एक बेटी हूँ तो मुझे अपना कर्तव्य करना है अपने माता-पिता के लिए, मैं एक बेटा हूँ तो मुझे कमाना है अपने परिवार के लिए, मैं एक पति हूँ तो मुझे अपनी पत्नी और बच्चों के लिए करना है। मतलब ये तो हर कोई करता है ना। इसके अलावा अपने आत्मा का भी कुछ काम होता है जिसका संपर्क ईश्वर से होता है, उसको भी थोड़ा आपको ध्यान देना है, यानी कि आध्यात्म को थोड़ा मजबूत बनाने के लिए SAIBABA ने आपसे कहा है। देखते हैं मैसेज से क्या है। बहुत सारी चीज़ें देखो यहाँ पर ये जो मून का कार्ड आया है ना, हिडन का कार्ड आया है, जो ये बता रहा है कि छुपी हुई है गाइस, आपके, आपकी जानकारी से परे, आपकी आंखों के पीछे है ना, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो अभी भी आपके सामने खुलकर प्रस्तुत नहीं हो पाई है, आप देख नहीं पा रहे हो, उसे मून ने छुपाया है। तो क्लैरिटी आपको तब मिलेगी, आपके सामने बहुत सारा सच उजागर होगा। आप जिस चीज़ को सच मान रहे थे शायद वो झूठ है, जिस झूठ को आप सच मान रहे थे क्या पता उसके अंदर कुछ और छुपा हुआ है। बहुत सारा राज है, सीक्रेट्स है, बहुत सारी चीज़ें इस, अ, अ, ग्रहण ने छुपाई है आपसे, तो वो सा-, सबका सब, अ, जो है क्लियर हो जाएगा, क्योंकि स्टार भी यहाँ पर आया है और व्हील ऑफ फॉर्चून भी आया है, तो छुपी हुई चीज़ें अपने आप आपके सामने उजागर हो जाएगी गाइस, ठीक है। कमिटेड रिलेशनशिप भी जो है आपको ऑफर होने वाला है। हालांकि आज रिश्ते की रीडिंग नहीं थी, आ, यहाँ पर मैं देख रही, मैं आपसे कह रही थी कि आपकी ज़िंदगी की तकलीफ़ें, परेशानी क्या है, है ना। पर यहाँ पर देखो ईश्वर का ही शायद ये एक इच्छा था कि ये कार्ड निकल कर आए। क्या पता ये जो रिलेशनशिप जो आप आज आपसे छुपा हुआ है, जिसे आप अपनी आंखों से महसूस नहीं कर पा रहे, देख नहीं पा रहे, है ना, जो जिसे, जिसे आप पाना चाह रहे हो पर कमिटमेंट आपको मिल नहीं पा रहा था, है ना, तो ये देखो आपको ईश्वर ये एक और वरदान दे रहे हैं, है ना। ईश्वर कह रहे हैं कि तुम्हें किसी के साथ की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, तुम्हें किसी के प्यार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तुम शायद कमिटमेंट चाह रहे हो, तो तुम शायद किसी को अपना बनाना चाह रहे हो या किसी के होना चाह रहे हो। तो अगर आपकी तलाश ऐसी है तो वही व्यक्ति या वही शख्स यहाँ पर जो है कमिटेड रिलेशनशिप लेकर जो है आपकी ज़िंदगी में आ रहा है। शायद व्हील ऑफ फॉर्चून ये भी एक खुशखबरी है जो आपको बहुत जल्दी देना चाहते हैं और देने वाले भी हैं।
फॉरगिवनेस एंजल की तरफ से ये कार्ड आया है आपके लिए। माफ़ी जिसे हम कहते हैं, माफ़ कर देना, है ना, माफ़ कर देना। तो आपसे एंजल कह रहे हैं कि माफ़ कर दो जिन्होंने भी आप आपको बहुत ज़्यादा दर्द दिया है, जिन्होंने आपके जीवन को मुश्किल बना दिया है, जिनकी वजह से आप कभी अपने बारे में या अपने लिए कुछ नहीं कर पा रहे हो, तमाम उस परिस्थिति को, उन लोगों को, उन अपनों को, उन बेगानों को, उन दुश्मनों को, सभी को जो है आपको दिल से माफ़ कर देना है, है ना। क्योंकि आप इतने महान हो ना गाइज, आप इतने महान हो जिसने अपने कर्तव्य की वजह से कहीं ना कहीं अपनी ज़िंदगी तक को जो है आपने सोचना संभालना छोड़ दिया है। ईश्वर आपसे एक और फेवर मांग रही है, ईश्वर आपसे एक और रिक्वेस्ट कर रही है कि प्लीज़ आप तमाम लोगों को माफ़ कर दो जिन्होंने भी जो है आपको दुखी किया है या आपको दर्द दिया है, ठीक है। तो ये एक ईश्वर का रिक्वेस्ट आपके लिए आया है। तो गाइज़ ये था वो रीडिंग जिसमें ईश्वर ने आपको बहुत सारे गाइडेंस दिए हैं, बहुत सारी चीज़ें करने के लिए कहा है, बहुत सारा आपके लिए जो है फ्यूचर सिक्योर करके रखा हुआ है ईश्वर ने। तो आपको घबराना नहीं है बिल्कुल भी, बस डट कर सामना करना है परिस्थितियों का और चुनौतियों को भी जो है आपको चैलेंज की तरह देखना है और ईश्वर को पुकारना है, ईश्वर से मदद मांगनी है। ईश्वर आपको निकाल लेंगे हर बुरे वक्त से, हर बुरे दौर से, ठीक है। तो इतना कहते हुए गाइस अब मैं रीडिंग को कर रही हूँ क्लोज। आपको रखना अपना बहुत अच्छा ख्याल, क्योंकि मैं करती हूँ आप सबसे बहुत ज़्यादा प्यार। Love you all, take care, नमस्ते एंड बाय बाय गाइस।